सभी खूर मस्कार हम जानते कि हमारे हिमाißtल के सिवीज में जब यहां पहुचा तो मैं मनाली से करीब 12 क्डिलो मेटर पहले जगह पतली कुहल पत्ली कोवय रुल और यहां इने स्टेक किया तो हमारे रउर श्रमा जी जिनका यह निवास्ता और यहां। माउंट वियू के नाम से मैं आपको बताया था दिखाया था यहां पर मैं स्टेक गिया और अभी जो यह हम आज यहां पर परिवार के साथ बैठ के हम खाना का खाने का एंजॉय करेंगे और यह कुछ एक सिस्टम है जिस सिस्टम में बैठ कर खाया जाता है इसको हम बोलते है तो इसमें आप देखें यह कडी पकोड़ा है और शाइपनीर साथ में एक ट्रडिशनली स्विट डिश है और आलू गोभी और पूरिया तो यह आप देखें बहुत ही मतलब जिसको कहते है कि प्यार से बरायाओ जो खाना है उसको आज सर्फ किया जा रहा यहां पर तो मैं बताना चाहूंगा कि आप लिए नोटिस किया कि मनाली में बहुत ज्यादा भीर लेती है और होटेल्स की जो रूम्स के जो हमारे फेर है वो सब बहुत ज्यादा होते हैं उसके हिसाब से अकॉमिडेशन नहीं मिलती है यहां बहुत अच्छा मुझे लगा और अब मैं फूद टेस्ट करता हूं और कि यह शाही पनीर स्वाद लेते हैं इसका कैसा है अब बहुत ही बढ़िया एक डिफ्रेंट टेस्ट है चलिए अब आपको दिखाते हैं हमारे कड़ी पकोड़े का टेस्ट कैसा है अब बहुत ही ज्यादा सुंदर लग रहा है पकोड़ा और उसको टेस्ट करते है बहुत बढ़िया बहुत चांदा कड़ी का एक अलग स्वाद अचार और यह अचार भी है यहां पर हमारे पास जपानी के अचार यह घर का बनाओ अचार है और यह जपानी फल यह जपानी फल का दे के अचार है मैं इसको भी टेस्ट करता हूँ और आपको बताता हूँ यह जपानी फल बताया मैं यह तो थोड़ी सी आलू गूमी के साथ ट्राइ करते हूँ करते हैं यह तो तो डिपरेंट टेस्ट आपने भी बहुत जगह एंजॉई किया होंगे लेकिन जो यह यह जपानी फल बताया अभी आउटी ने इसका टेस्ट विल्ला कुछ निमू जैसा है खटा अबुजे नहीं पता है यह फल कौन सा है वैं ने देखा नहीं कभी अ हलका करता है खटा है जो लेमन जैसा है लेकि अतलव है और लेकिन अच्छा है दूप्री सेलेट यह उखता है यह त्यूस के महँट गूड है और साथ में जैलेट भी है और मेरी फेवरिट ग्रीन चिली तो गाइस अबी अगि बढ़ते है शेयलेट भी थोड़ा सा लेते है तूर का खाने का खाना बनाने वाले के उपर निर्भर करता है तो इसा है यह स्वानाशनाध थे प्र प्रिशन का यह अपर दो हुआ है जो सब फूर मैंने खाया एक्सिलेंट वाद हन्रेड आउट आउट फंड्रेड घर का खाना घर का है और यह दिस इस माय फर्स ताइम लाइफ ताइम हमाचल के परिवार में इस प्रकार से खाने को एंजवाई किया है और मुझे बहुत जादा टेस्ट आ रहा है इसमें यह फर्स चांस है कि मैं हमाचल के घर का खाना टेस्ट कर रहा हूँ इस देखे श्वीट डिश है बेस्ट पार्ट इस जादा रहा है तो बेस्ट पार्ट इस कि मैंने आपको फिर से बताया कि जो मदर होती है माँ होती है वह जैसा अपने बच्चों के लिए खाना बनाती है यह सब फूड वैसा ही प्रिपेर किया गया एक्स्ट्रीम्ली गूड और जब स्वीट डिश आपको बताते हैं यह सेमया है कि इसका टेस्ट करते हैं आपको इसका टेस्ट कैसा है कि अगर मैं यह बोलू कि 100 आउट फंडर्ड तो कम है मेरे हिसाब से इसको मार्क्स में नहीं तोलना चाहिए बिकॉस प्रेशियस है बेश किमती खाना है बहुत मजा आ रहा है और गाइस मैं खाना एंजॉय करता हूं और मिलता हूं आपसे थोड़ी देर के बाद तो गाइस देखिये सीधा करर अफ जिस वेजेटिबल एंड करी पकोड़ा आलू गोबी मतलब फुल फूड फुल अफ लव और सबसे अच्छी बात क्या है हिमाचल प्रदेश का जो एक ट्रडिशन है सौल तक नीचे बैठकर जिस परकार से अरेंज्मेंट में खाया जाता है वो मैंने आपको आज दिखाया और मेरे इस पूरे टूर का आज का जो फूड था आज का जो यह फूड एंज्वाइ कर रहा हूं यह बहुत मज़े का है और यह देखिए अर्रेंज्मेंट मैंने आपको दिखाया जहापे हमारे साथ आदित्य और आदिती भी है और हमारे रिस्प्रेक्टिड अंकल रविंद बैट कर इनके साथ बात करेंगे तब तक मैं खाने का आनंद उठाता हूं और खाना देखकर शायद आपको भी पानी आ रहा होगा तो चलिए मिलते हैं आप से कुछ देर के बाद के बाद में बताया था आपको भी हमाचल सीरीज में हम लोग आज जहां गैस हाउस में स्ट रहा है किया और क्या ही बताऊ क्या खाना था क्या मोहाल था उस्टाओ बाद बाद बतांगे का हम आप के लेज लाट राम जो और टार टाहinky होई ह्ट ऑदिख होगारे यहां सब खाने के साथ देर दोकिर द्टाद होगारे न बताट की क्वाजर खाने का मौका मिला और हमने देखे किस तरीके से यहां पर एक सिस्टमाइज बैट के हमने खाने का एंजॉई किया और चलिए बात करते हैं हमारी परा मदर निया आंटी से और बहुत ही प्यारे प्यारे दो मोतियों जैसे जो बच्चे हैं उनके साथ नमस्ते आंटी तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में सबसे पहले तो और आपको बहुत बहुत थैंक यू है कि इतना टेस्टी आपने खाना खिलाया कि हमें अपने घर के खाने की याद दिला और कुछ उसमें मैंने जो पाया हाला कि बहुत सिंपल अच्छा घर जैसा खाना था पर फिर भी उसमें कुछ अलग था जो मैंने महसूस किया जैसे कि मैंने कड़ी को टेस्ट किया था तो मैंने बताया था कि आणटी कड़ी में कुछ बहुत अच्छा है अलग है तो कुछ बताएं आप अपने जो आपने ट्रडिशनल कल्चर में आज में खाना खिला तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको थैंक यू और आप कुछ बताना चाहेंगे आज हमारे चैनल के कुछ खास खाने में क्या था आपका इसमाचली टच था एक आप जो चार दिन रहते तो कुछ और खाना पहले तो बहुत अच्छा है नई बहुत ही अच्छा खाना बना था मैं तो खुद बहुत एंजॉई किया और शायद अगर मैं आपके हाथ का खाना रोज मिलने लग जाए तो मतलब यहां से कोई होटल का आपके कमरा खाली करके ज कुछ बहुत अच्छा है तो आप लोगों के स्कूल खुल गए अच्छा तो आज तो लेकिन बहुत बारिश हो रही थी सारा दिन बारिश रही है और बारिश में आज आपने बताया कि आपके स्कूल की छुट्टी होगी स्कूल खुल गए काफी दिनों के बाद कोविड की वज़े से 17 को खुले थे वेरी गोड और कैसे चल रही है आपकी पढ़ाई बढ़िया चल रही है तो आज हमारे चैनल पर कुछ मैसेज देना चाओगे कुछ किसी को कुछ कहना चाओगे इस चैनल को और जादा सब्सक्राइब करें और अभी देखो हमारे चैनल के लिए हमारे प्यारे से फरिष्टे के दोवर्ट थे की चैनल को सब्सक्राइब करें अधिती कुछ कहना चाहेगी नहीं कहना चाहेगी बट अधिती मुझे आप दोनों से मिलके बहुत अच्छा है हाँ मैं फिर आऊंगा दुबारा आऊंगा मुझे आप दोनों से मिलके बहुत मज़ा आया और जो हमारी फैमिली से मिलके बहुत मज़ा आया तो अधिती मैं चाहूंगा कि आप भी कभी दिली आना हमसे मिलना और हम साथ में एंजॉय करेंगे तो गैस आज हम इस अपने इ स्टूर में हमने बहुत कुछ experience किया और कोशिश की बहुत ही well planned तरीके से हम मतलब कम से कम पैसे में maximum आपको travel करना है कैसे आप अपना पैसा बचा सकते हैं ज्यादा enjoy कर सकते ही हमने आपको बताया और बड़ा अच्छा experience रहा इस टूर का और आगे कुछ और नई जगह पर जा और दिखाते रहेंगे आपको कुछ और अपने नई सीरीज में और स्वस्त रहें stay healthy और खुश रहें देखते रहें डिल से travel बाई बाई